हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आपको कुछ टिप्स दे रही हूँ जो आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाले टिप्स हैं। ये देखिए, मैं आपको मार्केट की तरह मूंगफली भून कर दिखा रही हूँ। नॉर्मली आपने देखा होगा कि कई लोग मूंगफली कढ़ाई में भून के तैयार करते हैं घर पर, लेकिन उनका इतना अच्छा टेस्ट नहीं आता है। मैं आज आपको जिस तरीके से बता रही हूँ, इनका टेस्ट आपको बिल्कुल मार्केट की तरह आएगा। और इनमें जो रेसे हैं, ये अपने आप ही गर्म होने के बाद ही अपने आप ही निकल जाएँगे, तो इनको भी आपको निकालने की कोई टेंशन नहीं करना है। अब कुकर को मैंने बंद कर दिया और लेकिन आपको ध्यान रखना है कुकर की सीटी नहीं लगाना है। सीटी मैंने निकाल दी है और गैस की फ्लेम इतनी ही रखना है, आपको ज़्यादा नहीं करना है। और इसको बीच बीच में आप इस तरह से उछालते रहें, कम से कम चार से पाँच बार आपको इस तरह से करना है और आपकी मूंगफली ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार मिनट में ही रेडी हो जाएँगी। तो इस तरह से आप ढेरों मूंगफली एक साथ ही भूनकर रेडी कर सकते हैं और इनका टेस्ट आपको जो मार्केट वाली मूंगफलियाँ रहती हैं उन्हीं की तरह आएगा। यकीन मानिए बहुत ज़्यादा अच्छी लगेंगी, ये काफ़ी क्रिस्पी रहती हैं और बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। जो नॉर्मली आप कढ़ाई में भून के तैयार करती हैं उनसे तो इनका टेस्ट काफ़ी गुना अच्छा आएगा। तो ये देखिए, ये रेडी हो चुकी हैं। सर्दियों के मौसम में आपको पता है कि मूंगफलियों का को खाने का सबका मन करता है, तो इस तरह से आप घर पर भुनिए और रेडी हो जाइए। तो चलिए फिर अब अगली टिप्स देती हूँ आपको। मैं आपको बताती हूँ ब्रेड क्रम्स घर पर किस तरह से बना के तैयार करें, वो भी कई दिनों तक आप इसको रख सकते हैं स्टोर करके। ये मैंने ब्रेड ली है, ब्रेड मेरी यहाँ बची हुई है, ये इसको मैंने ग्राइंड कर लिया है मिक्सी के जार में। अगर आप चाहें तो इनके साइड्स पार्ट निकाल सकते हैं, वैसे कोई ज़रूरत नहीं रहती है, इसी तरह से आप यूज कर सकते हैं। अब एक पैन रखा, पैन में मैंने जो ग्राइंड किया हुआ ब्रेड क्रम्स है वो डाल दिया है और इसको आप स्टोर करना है अगर आपको, तो आप इसी तरह से ही इसको अच्छे से चलाते रहें, इसी तरह से रोस्टेड करते रहना है। और जब इसका हल्का सा कलर चेंज हुआ, इसको बहुत ज़्यादा कलर इसका चेंज नहीं करना है, इसी तरह से चलाते रहें, वो भी गैस की फ्लेम स्लो ही रखें, आपको हाई फ्लेम पर नहीं करना है, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। और जब इस तरह से कलर चेंज हुआ, ये ब्रेड क्रम्स रेडी हो चुके हैं, इनको आप महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। कई लोगों को आता है, जिनको नहीं आता है वो आज के बाद इसी तरह से रख सकते हैं। अब अगली टिप्स देती हूँ। घर में आप नमकीन बना के तैयार करते होंगे, सभी लोग ज़्यादातर बनाते हैं, तो उसमें नॉर्मली धनिया ना डालकर आप इस तरह से धनिया वॉश करें, हरा धनिया, और इसको अच्छे से सुखा लें। पानी इसका पूरी तरह से निकालने के बाद ही इसको गर्म तेल में अच्छे से फ्राई करते रहें। तो इसी तरह से ही आपको ये धनिया डालना है, अच्छा क्रिस्पी हो जाए इसके बाद ही आप ये धनिया और मिर्च उसमें ऊपर से डालें नमकीन का, फिर देखें आप टेस्ट। नारियल तो सभी के यहाँ आते हैं, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि जो जटे रहते हैं वो निकलते नहीं हैं और इस तरह से नारियल नहीं निकल पाता है। तो मैं आपको कुछ टिप्स देती हूँ जिससे आप आसानी से निकाल कर तैयार कर सकते हैं। जैसे ही आप नारियल आपके यहाँ लाएँ या आपको प्रसाद के रूप में आप चढ़वाएँ, तो इनको आप अगर टाइम है तो कम से कम तीन से चार घंटे के लिए फ्रिज में रख दें तो ये देख सकते हैं अपने आप ही निकलने शुरू हो जाएँगे, साइड से अपने आप ही निकल रहे हैं। या फिर आप इनको थोड़ा सा गैस के ऊपर रख दें, बिल्कुल सिम फ्लेम करके, और फिर इनको आप सेकते रहें, जिससे आपके, अगर आपके पास टाइम ना हो तब आप गैस का करें, और अगर आपके पास टाइम हो तो आप इनको फ्रिज में रख सकते हैं। इतना बड़ा बड़ा नारियल भी अपने आप ही निकल आएगा। तो ये देखिए, इतना बड़ा बड़ा नारियल भी मैंने इसी तरह से निकाल के तैयार किया है। अगर आपको ये टिप्स पसंद आती हैं तो फिर से कहूँगी, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप ये टिप्स फॉलो करेंगे तो आपके लिए बहुत आसानी होगी। Thank you.